नमस्कार दोस्तों, हमने सुबह सुबह बिस्तर पर उठते ही कुछ क्रियाओं के बारे में चर्चा की थी। उन चर्चाओं का अनुभव आया, वो अनुभव बहुत शानदार रहा। उससे वाकई में एक एनर्जी जो है वो महसूस होती है और एक आम आदमी या एक उम्र के बाद में जो व्यक्ति जो प्रौढ़ हो जाता है, बुज़ुर्ग हो जाता है, उनके लिए तो बहुत शानदार है और शरीर सुबह सुबह जागृत हो जाता है। वो क्रिया तो आप डिस्क्रिप्शन पे भी मैं डाल दूंगा और बाकी आपने देख भी ली होगी। नेक्स्ट एक और, जैसे हमने कुछ ऐसे विचार किए और कुछ अनुभव लिए, तो उन अनुभवों में एक चीज़ और देखने को आई कि हमारे जितने जोड़ हैं शरीर में, देखिए जो आप नाली का एक उदाहरण समझिए कि नाली अगर जहाँ से मोड़ होता है वहाँ पर हमेशा मिट्टी और कीचड़ जो है ज़्यादा जमता है और वहाँ ब्लॉकेज आ जाती है तो पिछली नाली एकदम पैक हो जाती है। हमारे शरीर में भी सेम ऐसा ही सिस्टम है। हमारे बड़े बड़े जोड़ जो हैं वहाँ पर रात को सोते हैं क्योंकि हम गुरुत्वाकर्षण के और इस तरीके से 90 डिग्री पर सोते हैं, तो उसके समानांतर सोने की वजह से हमारे पूरे शरीर में गुरुत्वाकर्षण का जो इफ़ेक्ट है वो इस तरीके से आता है। ऐसे शरीर ऐसे होता है और गुरुत्वाकर्षण ऐसे होता है। शरीर जब ऐसे हो तो ब्लड का जो गति है वो ज़्यादा होती है और ऐसे होती है तो शिथिल हो जाती है। शिथिल होने की वजह से अब अगर नाली में जो मोड़ होता है वहाँ अगर पानी का वेग ज़्यादा ना हो तो वहाँ पर कीचड़ ज़्यादा जमेगा। सेम यही स्थिति, एक लॉजिकली बात करते हैं हम, लॉजिक की बात करते हुए समझें तो ज़्यादा समझ में आती है। तो अगर हम रात को ऐसे सोते हैं और उम्र हो गई थोड़ी ज़्यादा, या जिस हिस्से में पेन है, जैसे कमर में पेन है, अगर हम रात को ऐसे सोए तो कमर के अंदर ब्लड का सर्कुलेशन कम होगा, ज़्यादा तो होगा नहीं, क्योंकि रात को ब्लड का सर्कुलेशन हमारा शिथिल हो जाता है, डाउन हो जाता है, तो कमर में दर्द आ गया। अगर घुटने में पेन है तो रात को सोए तो वहाँ ब्लड का सर्कुलेशन हल्का रहेगा। अगर हम सुबह उठते ही उन सब बॉडी पार्ट्स को थोड़ा सा रब कर दें, रब करने का मतलब क्या हुआ, जैसे नाली में किसी लकड़ी से हिलाना, वैसे ही हमारे ये जोड़ हैं उनको हाथों से रब करना। रब से क्या होता है, रबिंग से गर्मी पैदा होती है। जैसे हाथ को रब किया तो हाथ गर्म हो जाएंगे, सेम वही चीज़ हमारे उन चीज़ों, उन हिस्सों पर जहाँ पर हमारे प्रॉब्लम है वहाँ अगर करें, या नहीं भी है, प्रॉब्लम नहीं है लेकिन बड़े जोड़ों को हमने थोड़ा सा कर दिया, तो आप देखिएगा आपको पाँच मिनट में ऐसे अच्छा सा महसूस होगा। तो एकदम अलसाए हुए से जो उठते हैं वो एकदम से एक्टिव उठेंगे। ये एक नया प्रयोग मैं आपको बता रहा हूँ, उसमें क्या-क्या करना है ये अब मैं बताता हूँ। आजकल जो मुख्य बीमारी है वो मोबाइल की, हाथ की। तो हमें शुरू कहाँ से करना, हमें शुरू करना है हाथ से। ये हाथ जैसे हमने रब किया, अब ये हाथ रब किया ना, इससे तो पहली तो बात ये हो गई कि पूरी बॉडी वार्म अप हो गई इससे, हाथ रब करने से ही। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सारे पॉइंट मैंने आपको बताए हुए हैं, साइनस है, किडनी है, लीवर है, हार्ट है, आंतें हैं, तिल्ली है, जितने भी ऑर्गन्स हैं, फेफड़े हैं, जितने भी ऑर्गन्स हैं वो सारे के सारे हमारे हाथ में हैं। तो ऐसे अगर आपने एक मिनट तो ये किया, ये एक मिनट कर लीजिए। फिर उसके बाद शुरुआत कहाँ से करनी, हाथों से। ये हाथ का जो अंदर का हिस्सा है, ये यहाँ से पूरी वेन्स जो है वो ऐसे जा रही है। आपको जब भी कोई प्रॉब्लम शुरू होती है तो इन इन नसों में यहाँ पर शुरू होती है, इस जगह जो ये हमारी कोहनी है, खड़ा हुआ हिस्सा है, यहाँ पर इस जगह पेन आएगा, सुन भी आएगी तो वो यहाँ से ही आएगी। अगर यहाँ आप ऐसे अंगुली से एक बार दबा के देखना, यहाँ दबाते हैं तो कईयों को डकार आ जाती है और कईयों को यहाँ पर पेन होता है। वो पेन छुपा हुआ पेन है, वो धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। हम क्या करेंगे, रोज़ सुबह उठे, उसके ऊपर इस तरीके से रब किया, आप देखना, करके देखना, बहुत अच्छा फील होगा और बहुत अच्छी चीज़ है। आराम से कर लो, अगर ज़्यादा तेज़ी से नहीं कर पाए कोई बात नहीं, ऐसे आराम से कर लो, ऐसे एक मिनट। यहाँ कोहनी के पीछे इस जगह, ये हमारे ऊपर के हिस्से में एक अच्छा बड़ा जोड़ माना जाता है, यहाँ पर इस जगह ये हो गया, सामने हो गया, इस तरीके से पूरे हाथ को ऐसे आधा राउंड करते हुए और यहाँ कोहनी तक ये एक हो गया, एक मिनट। फिर दूसरे हाथ से दूसरे हाथ में ये गर्म हो जाएगा एकदम, पूरी गर्मी आ जाएगी यहाँ पर ऐसे। ये हमारा एक हिस्सा हुआ, एक जोड़ हुआ। उसके बाद में ये कोहनी का हो गया। उसके बाद में हमें चलना है पाँव की ओर। जैसे किसी को घुटने में पेन है तो क्या करना है उसमें, घुटने में पेन में सुबह उठते ही की बात है ये। अच्छा, कई कहते हैं कि साहब हम हमें तो फ्रेश होने की वो रहती है। अगर आप फ्रेश होने का आपको इतना ही जल्दी उठते ही होता है तो आप स्वस्थ हैं, आपको वैसे भी आवश्यकता नहीं, वो फिर योग क्रियाओं के साथ कर लेना, उसमें फिर बिस्तर पे करने की ज़रूरत ही नहीं है। ये उनके लिए जो स्वस्थ नहीं है, जिनको पेट संबंधी समस्याएं भी रहती हैं और दर्द भी रहता है। तो ये जो घुटना है ना, घुटने के दोनों ओर ये ये जो हिस्से हैं, यहाँ पर हमारी मुख्य चैनल यहाँ से निकलती है। तो ये ये जो पॉइंट होता है ना, यहाँ ये नसें, इस चैनल को हमें रब करके गर्म करना है। ये रब थैरेपी आपको बहुत अच्छा इफेक्ट देगी, आपको ऐसा फील होगा कि यहाँ पर ब्लड का सर्कुलेशन चल पड़ा है। ये इसमें क्या किया हमने, घुटने के ये सेंटर का घुटना है, उसके दोनों ओर, दोनों ओर के हिस्से, ये जो है ना, ये इससे जैसे किसी का पैर थोड़ा टेढ़ा हो रहा है, इधर हो रहा है, रोज़ नियमित रूप से, मैंने आपको पीछे एक जो है हमारा पुराना बचपन में पढ़ा हुआ श्लोक है, करत करत अभ्यास के जड़मती होत सुजान, रस्सी आवत जात है सिल पर करे निशान। हमारी ये जो नसें हैं, इनको रोज़ अगर ऐसे रब किया हमने, ऐसे रब किया तो आप मान के चलिएगा कि उन नसों में ब्लड का सर्कुलेशन चलना ही चलना है। कहाँ जाएगा? ये बड़े जोड़ है ना जो पूरे दिन मुड़ते रहते हैं, ऐसे करते रहते हैं। ऐसे ही दूसरे पाँव से कर लीजिए। ये सुबह सुबह उठते ही तो करना है। ऐसे इस तरीके से ऐसे कर लिया और आप देखना करते ही आपको बड़ा अच्छा फील होगा, बहुत गुड आपको लगेगा कि अरे वाह क्या बात है, एकदम से मज़ा आ जाएगा। ये दोनों बड़े जोड़, कोहनी और घुटना। अब इसके बाद एक एक मिनट हो गए, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, चार मिनट हो गए, एक मिनट हाथ वाला। जिनको एड़ी में दर्द है, यहाँ पर, यहाँ पर दर्द है, तो उनको ऐसे इस तरीके से बैठे बैठे ऐसे रब करना। ये जहाँ दर्द है वहीं पर, ये इस जगह, और फिर अंगूठे से ऐसे भी कर सकते हैं सुबह सुबह उठते ही, क्योंकि आपको जैसे लॉजिक मैंने बता दिया है, क्योंकि हम लेटे हुए होते हैं उसमें ब्लड सर्कुलेशन कम जाता है और वो दर्द वहाँ पर फिर धीरे धीरे ठहरना शुरू हो जाता है। अगर एक ही जगह कीचड़ जमा हो जाता है तो वो दलदल बनता है। तो वैसी ही बात यहाँ पर भी है। अगर नियमित रूप से 10 साल तक वो ब्लड का सर्कुलेशन यहाँ पर कम रहेगा तो यहाँ दलदल बन जाएगा और वो लगातार दर्द बढ़ जाएगा। तो जो आप दवाई ले रहे हैं, ट्रीटमेंट ले रहे हैं, सब लीजिए। ये तो एक मैं एक्स्ट्रा आपको बता रहा हूँ, जो आप करेंगे तो इसका इफेक्ट उस दवाई के साथ मिलके बहुत शानदार आ जाएगा। तो इस तरीके से ऐसे इस तरीके से कर सकते हैं। जिनको एड़ी के नीचे दर्द है, यहाँ पर इस जगह एड़ी के इस हिस्से में दर्द है, तो वो इस तरीके से केवल एड़ी एड़ी जहाँ पर दर्द है आपको वो हिस्से पर इस तरीके से मसाज कर सकते हो। एकदम गर्म हो जाएगा, हाथ तो गर्म होना ही है, एड़ी भी जो है ना वो भी गर्म हो जाएगी। और फिर आप उठ के चलिएगा, देखना एक मिनट इसमें, एक मिनट दूसरे पाँव में, दोनों में बैलेंस करना। देखो एक पाँव में करके मत छोड़ देना, दोनों में बैलेंस करना है ऐसे। ये वो एनर्जी है जो आप बिना ही बात खराब करते जा रहे हैं। कौन सी एनर्जी? ये जो गर्म होने वाली, ये चुंबकीय तरंगे हैं हमारे शरीर में। हमारे शरीर में ब्लड होता है, उसमें आयरन होता है और मैग्नेटिक पावर होती है। वो मैग्नेटिक पावर जब दोनों को आपस में, दो अंगों को आपस में भिड़ाकर, रगड़ के, घर्षण करके, रब करके हम गर्म करते हैं, तब वो मैग्नेटिक पावर पैदा होती है। तो हमने जैसे यहाँ गर्म किया, ये गर्म होते ही क्या होगा, पूरे माइंड को पता चलेगा कि कहीं कुछ काम हो रहा है, तो यहाँ गर्मी पैदा करनी है। अगर अत्यधिक गर्मी यहाँ हो रही है, इसका मतलब है कि ब्लड यहाँ पर सबसे ज़्यादा है और वो रब जो है वो उस ब्लड को अपनी ओर खींचेगा, वायुदाब कम होगा और ब्लड को अपनी ओर खींचेगा। जहाँ पर हमें प्रॉब्लम है, दर्द है, वहाँ इसका मतलब है कि ब्लड कम है और हमने रब करके उस ब्लड को वहाँ बुला लिया।
रोज किया, सुबह सुबह किया, क्या बात है, देखना फिर क्या मज़ा आएगा। और पूरे पैर में कर सको तो वो भी कर लो। रात को मैंने बताया हुआ है, जिनको एलर्जी रहती है, जिनको जुकाम बुखार होता है, वो रात को सरसों के तेल की मालिश ये कर सकते हैं, तिल के तेल की मालिश कर सकते हैं। ये जो है ना, ये भी बहुत शानदार। तो सुबह सुबह अगर आपको जैसे फ्रेश होने की पूरी मन में नहीं आए, तब तक आप ये करते रहें, बैठे रहें, क्या फ़र्क पड़ता है, बिस्तर पे ही तो बैठे, ऐसे बैठे बैठे ये सब चीज़ें कर लीजिए। और पानी जो है ना, वो उठते ही पीना है, बिस्तर पे बैठे बैठे ही पानी पीना और फिर उसके बाद में ये सारे काम आप शुरू कर दीजिए, जिससे आपको फ्रेश होने का भी मन करेगा। पेट एकदम साफ होने के उसमें जाएगा। धीरे धीरे आपका जब ये नसें खुलेंगी, ब्लड का सर्कुलेशन चलेगा, ये एड़ी आपकी इस तरीके से, ये एड़ी गर्म हो गई। अब जिनको वायु रहती हो, जिनके सर्वाइकल में पेन हो, देखिए ये अपने हाथ से हालांकि हल्का होता है, लेकिन आप इस तरीके से ऐसे दोनों हाथ से भी कर सकते हैं, ऐसे ऐसे हाथों को पीछे ले जाकर और ऐसे रब करना इस तरीके से, ऐसे, और फिर लंबी सांस लीजिए। सर्वाइकल में हो गया, जिनको सर्वाइकल का पेन है ना, ऐसे एक्सरसाइज भी हो जाएगी, हाथ भी पीछे जाएगा और हल्का हल्का रब करना। एक एक मिनट का टाइम बांध लीजिए, सामने घड़ी लगा लीजिए, मोबाइल रख लीजिए, एक एक मिनट सब जगह। फिर कमर के ऊपर, जिनको कमर का पेन है ना, दोनों हाथों को हथेलियों को ऐसे पीछे कमर की ओर लेकर गए और इस तरीके से ऐसे रब किया। अंगूठा ऐसे खुला रहेगा, पूरी कमर के ऊपर हाथ रहेगा और up and down, up and down, up and down, ऐसे। आप देखना उसी समय आपको रिलीफ महसूस होगा। अगर रिलीफ नहीं होता है तो इसका मतलब इंटरनल कोई हड्डी की प्रॉब्लम है। अगर ये सारे मस्कुलर पेन है, वेन से संबंधित पेन है, ब्लड की सर्कुलेशन के पेन है, आपको फील होगा कि जैसे आपने कोई टैबलेट ले ली है। और इस तरीके से ये रबिंग, ये रबिंग पहले तो देखिए हमारी माताएं, हमारे पिताजी, हमारे घर में बड़े बुजुर्ग बच्चों को करते थे, अब सब खत्म हो गया है। अब करना भी खुद को पड़ेगा, कोई करने वाला नहीं है। इस तरीके से कमर के पीछे की साइड में ये सब करके शरीर को देना है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन कैसे देंगे? कमर सीधी करके बैठे ही हैं, बिस्तर पे ही तो बैठे हैं, बैठे बैठे मैंने कहाँ कहाँ बताया, एक मिनट हाथ में, दो मिनट, तीन मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट, छः मिनट, सात मिनट, आठ मिनट, नौ मिनट। नौ मिनट हो गए। उसके बाद में दसवां मिनट कहाँ पर, ये जो सिर की ये जो लाइन है, सेंटर लाइन है, यहाँ, फिर उससे आधा इंच छोड़ के यहाँ, फिर आधा इंच छोड़ के यहाँ, ऐसे यहाँ पर इस तरीके से ऐसे ये प्रेशर किया इस तरीके से, ये हमारे वायु की ऊपर की कुकर की सीटी जो मैंने लीवर वाले प्रोग्राम में बताया था आपको, इस तरीके से ये, फिर इससे आधा आधा इंच छोड़ दीजिए, फिर इस तरीके से ऐसे थोड़ा प्रेशर करके दबाइएगा। देखो दर्द होगा, ज़्यादातर लोगों को यहाँ दर्द होगा। क्यों? क्योंकि वायु का वेग तो सबके ऊपर चढ़ा हुआ पड़ा ही है, उसी की वजह से तो गुस्सा आता है। ये इस तरीके से पूरा यहाँ शिखा जहाँ रखते हैं यहाँ तक हाथ जाएगा, यहाँ तक ऐसे, फिर इससे आधा इंच और नीचे ऐसे, यहाँ जो हड्डी लास्ट में यहाँ पर इस जगह ऊपर तक आती है, यहाँ तक जाना है। तो ये हमारे तीन पॉइंट सिर के सेंटर से लेकर आधा आधा इंच नीचे जाते हुए यहाँ तक, ये सेंटर तक आ गए। रिलैक्स, बहुत अच्छा फील। ये हमारा 10 से 11 मिनट का पैकेज हो गया। सुबह सुबह उठते ही बिस्तर पर ये क्रियाएं कर लीजिएगा। मैं आपको कहता हूँ एक बार कर लीजिएगा, केवल मेरे कहने से एक बार करिएगा और फिर उठकर देखिएगा क्या जीवन का आनंद है। वो जो क्रियाएं मैंने आपको लेट कर बताई थी, वो लेट के बहुत शानदार, वो शरीर के अलग हिस्से पे काम करती है। ये उन हिस्सों पर काम करती है जहां आपको पेन है। कमर में पेन है तो कमर पे रब करिए, कंधे पे पेन है तो कंधे पे रब करिए, हाथों में सुन है तो यहाँ पर रब करिए। हाथों की ये रबिंग पूरे शरीर के लिए बढ़िया है, और पैर की एड़ी में दर्द है तो एड़ी में, और घुटने में दर्द है तो घुटने में रब करिए। ये पूरी रबिंग थेरेपी आपको बताई है। सुबह उठते ही बिस्तर पर Morning Yoga टाइप का ये काम हो गया। फिर अगर आपको टाइम मिले तो एक घंटे का योगा सेशन तो आपको करना ही है, लेकिन ये भी कर लेंगे तो पूरे दिन की एनर्जी नहीं मिले तो आप बताइएगा। ये बहुत लाभकारी है। नुकसान तो कुछ है नहीं, देखिए तो नुकसान नहीं है। हाँ, इतना ज़रूर है कि जो हार्ट और बीपी के पेशेंट हैं वो थोड़ा सा गति कम रखें, सामर्थ्य अनुसार अपनी ताकत से करें, ताकत से ज़्यादा जोर नहीं लगाएं। कई बार क्या होता है हम ऐसे ऐसे जोर लगा देते हैं, ऐसे ऐसे जोर लगाएंगे तो ये हमें ऐसे जलन सी महसूस होगी, वो काम नहीं करना। बहुत आराम से, कपड़ा बीच में होगा इसलिए कॉटन का कपड़ा होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस तरीके से रब करेंगे, अच्छा लगेगा आपको, पूरा आनंद आएगा। तो ये आनंद बना रहे, आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, ऐसी अपेक्षा करते हुए मैं मेरे साथी नरेश जी के साथ Dr.Manoj Yogacharya लेता हूँ इजाज़त Trinetra TV के लिए। नमस्कार।